तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो पर लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो दोस्तों मार्केट में एक से एक बढ़कर स्मार्टफोन लॉन्च हो रहे हैं, मगर इनमें से बेस्ट स्मार्टफोन कौन सा है ये जानने के लिए हमने सारे फ़ोन को यूज़ कर कर best smartphone under eight K से टेन के की लिस्ट बनाई है। यानी दोस्तों आठ हज़ार से दस हज़ार रुपये मिलने वाले शानदार स्मार्टफोन। तो दोस्तों हम सब लोग चाहते हैं कि अफोर्डेबल प्राइस में सबसे हाई क्वालिटी का स्मार्टफोन मिले, चाहे अगर आप फोटोग्राफी में इंटरेस्ट रखते हो या फिर दोस्तों हाई इन गेमिंग में, या फिर आप ले जाते हो एक ऑलराउंडर स्मार्टफोन। तो हमने हमारी लिस्ट में आपकी सारी रिक्वायरमेंट के लिए फ़ोन रखे हैं और इस लिस्ट को बनाने के लिए पर्सनली हमने इन फ़ोन को यूज़ किया है। उनकी features, appearance, performance and build quality के साथ उनकी प्राइस के बेस पर उनको रैंक किया है और ये अल्टीमेट लिस्ट को हमने तैयार किया है। और ज़्यादा सस्ते फीचर वाले फ़ोन हमारी लिस्ट में सबसे ऊपर रहेंगे और इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसलिए सारे बेस्ट स्मार्टफोन के अच्छे से फीचर जानने के लिए इस वीडियो को पूरा ध्यान से और लास्ट तक देखते रहिएगा। अगर आप भी किसी फ़ोन के बारे में जानना चाहते हैं या उसे खरीदना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगी, आप वहाँ से परचेस कर सकते हैं फ़ोन को। तो दोस्तों चलिए टॉप टेन की रैंकिंग शुरू करते हैं। तो नंबर टेन पर रखते हैं हम इन्फिनिक्स की तरफ से आने वाला Infinix hot 9 pro. तो दोस्तों स्मार्टफोन का लगभग जो प्राइस है दस हज़ार रुपये। तो दोस्तों इस आप सेल में आप पंद्रह सौ रुपये कम में खरीद सकते हो। जैसे अभी सेल चल रही है तो आपको हज़ार पंद्रह सौ का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो दोस्तों स्मार्टफोन में आपको मिलता है चार जीबी की रैम है, चौंसठ जीबी का इंटरनल स्टोरेज है। आप मेमोरी कार्ड लगाकर दो सौ छप्पन जीबी तक बढ़ा सकते हैं। सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाता है। एच डी प्लस डिस्प्ले इस बात का ध्यान दीजिएगा। बैक साइड पर यहाँ पर आपको कोड ईयर कैमरा सेटअप मिल जाता है, फोर्टी एट प्लस दो प्लस दो मेगा पिक्सल का और एक एल कैमरा है। तो कैमरे के लिए आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाती है। पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है और यहाँ पर आपको मीडियाटेक हेलियो पी ट्वेंटी का प्रोसेसर मिलता है। तो दोस्तों अगर आपके कैमरा और प्रोसेसर जरूरत है तो स्मार्टफोन को बिल्कुल स्किप कर दीजिएगा। यहाँ पर आपको प्रोसेसर थोड़ा वीक मिलता है और कैमरा भी थोड़ा वीक मिलता है, इस बात का ध्यान दीजिएगा। अगले स्मार्टफोन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। अगला स्मार्टफोन आता है दोस्तों मोटोरोला की तरफ से मोटो जी एट पावर लाइट। तो दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको लगभग दस हज़ार पड़ता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाता है चार जीबी की रैम, चौंसठ जीबी का इंटरनल स्टोरेज, जिसे आप मेमोरी कार्ड लगाकर दो सौ छप्पन जीबी तक बढ़ा सकते हैं। और दोस्तों स्मार्टफोन में आपको मिल जाता है सिक्स पॉइंट फाइव इंच का एक एच डी प्लस डिस्प्ले, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। तो यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा मिल जाता है सोलह प्लस दो प्लस दो मेगा पिक्सल का। यहाँ पर आपको तीन कैमरा बैक साइड पर मिल जाते हैं। कैमरे की क्लैरिटी काफ़ी बढ़िया है, स्टेबल है। आठ मेगा पिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा मिल जाता है, तो ये भी अच्छी बात है, आपको फ्रंट कैमरा आपको अच्छा मिलता है। यहाँ पर पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है। मीडियाटेक हेलियो जी, यहाँ पर आपको मीडियाटेक हेलियो पी थर्टी फाइव का प्रोसेसर मिल जाता है। तो यहाँ पर दोस्तों ध्यान दीजिएगा, प्रोसेसर थोड़ा सा वीक है। अगर आपको प्रोसेसर अच्छा चाहिए तो नेक्स्ट स्मार्टफोन की ओर बढ़िएगा। बाकी अगर आप मोटोरोला लवर्स हैं, आपको प्रोसेसर इतना मायने नहीं रखता तो आप स्मार्टफोन को ले सकते हैं। नेक्स्ट स्मार्टफोन है दोस्तों टेक्नो की तरफ से Tecno Spark power 2। तो दोस्तों ये स्मार्टफोन आपको लगभग पड़ता है दस हज़ार रुपये में। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाता है चार जीबी की रैम, चौंसठ जीबी का इंटरनल स्टोरेज, जिसे आप मेमोरी कार्ड लगाकर दो सौ छप्पन जीबी तक बढ़ा सकते हैं। और दोस्तों स्मार्टफोन में आपको छः हज़ार एम एच का एक बिग बैटरी मिलता है। तो दोस्तों अगर आप बैटरी आपको अच्छे चाहिए स्मार्टफोन में तो आप स्मार्टफोन को देख सकते हैं। यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट, यहाँ पर आपको सेवन इंच की डिस्प्ले मिलती है, सिक्स पॉइंट नहीं सेवन इंच की आपको एच डी प्लस डिस्प्ले मिलती है। तो अगर आपको एक मोबाइल अच्छा चाहिए जिसमें डिस्प्ले बड़ी हो तो ये स्मार्टफोन आपको लिए कंसिडर करता हूँ, काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है। यहाँ पर आपको बैक साइड पर कोड ईयर कैमरा मिल जाएगा सोलह प्लस पाँच प्लस दो मेगा पिक्सल का और एक एल कैमरा है। तो यहाँ पर आपको बैक साइड पर चार कैमरे देखने को मिल जाएंगे। कैमरे क्लैरिटी आपको देखने को अच्छी मिलती है। यहाँ पर सोलह मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा है और यहाँ पर दोस्तों मीडियाटेक हेलियो की तरफ से पी सेवेंटी का प्रोसेसर है, अठारह वाट का फास्ट चार्जिंग है। तो दोस्तों अगर आपको बिग बैटरी चाहिए, बिग डिस्प्ले चाहिए तो ये स्मार्टफोन काफ़ी बढ़िया है। डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है स्मार्टफोन का। और बाकी प्रोसेसर के मामले में आते हैं तो स्मार्टफोन को स्किप करके आगे बढ़ सकते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट स्मार्टफोन है हमारी तरफ से वीवो की तरफ से वाई इलेवन। तो दोस्तों स्मार्टफोन का जो लगभग प्राइस है वो लगभग नौ हज़ार रुपये है। तो दोस्तों नौ हज़ार रुपये की रेंज में आपको मिल जाता है वीवो में। तीन जी बी का रैम है, बत्तीस जी बी का इंटरनल स्टोरेज है। दोस्तों यहाँ पर जो स्मार्टफोन का जो डिज़ाइन है वो काफ़ी कमाल का देखने को मिल जाता है। सिक्स पॉइंट थ्री इंच का आपको एच डी प्लस डिस्प्ले मिल जाता है, तेरह प्लस दो मेगा पिक्सल दो कैमरे मिलते हैं आपको यहाँ पर। और यहाँ पर आपको आठ मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है। तो यहाँ पर आपको दो कैमरे ही मिलते हैं देखने को, लेकिन कैमरे क्लियरिटी आपको अच्छी देखने को मिल जाती है, इतनी भी खास इतनी बुरी नहीं है, इतनी अच्छी नहीं है, मतलब मीडियम आपको देखने को मिल जाती है। पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, स्नैपड्रैगन फोर थर्टी सिक्स का प्रोसेसर है जो कि आप डे टू डे टास्क को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन गेमिंग यहाँ पर आप नहीं कर पाएंगे। नॉर्मल आप नॉर्मल सेटिंग पर ही गेम खेल पाएंगे। अब नेक्स्ट स्मार्टफोन के ऊपर दोस्तों नंबर सिक्स पर रखते हैं हम इन्फिनिक्स की तरफ से आने वाला Infinix s5 Pro। तो दोस्तों स्मार्टफोन का लगभग प्राइस है दस हज़ार रुपये और दोस्तों दस हज़ार रुपये में आपको मिल जाता है सिक्स पॉइंट फाइव इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले है। तो दोस्तों ये ध्यान दीजिएगा एच डी प्लस डिस्प्ले है तो आपको फुल एच डी मिलना चाहिए दस हज़ार रुपये की रेंज में। यहाँ पर आपको बैक साइड पर तीन कैमरे मिलने वाले हैं, फोर्टी एट प्लस टू प्लस और लो लाइट सेंसर आपको देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर कैमरे के लिए आपको ठीक ठाक देखने को मिल जाएगी। सोलह मेगापिक्सल का यहाँ आपको पॉपअप कैमरा मिलने वाला है। अगर आप पॉपअप कैमरा चाहते हैं दस हज़ार रुपये में तो स्मार्टफोन बिल्कुल अच्छा है आपके लिए। चार हज़ार एम एच का बैटरी है, मीडियाटेक हेलियो पी थर्टी फाइव का प्रोसेसर है, फुल व्यू डिस्प्ले है। तो आपको फुल व्यू डिस्प्ले चाहिए, आपको पॉपअप कैमरा चाहिए, बैटरी आपको चार हज़ार एम एच की मिल रही है, प्रोसेसर आपके लिए मायने रखता है तो स्मार्टफोन को बिल्कुल स्किप करके आगे बढ़ सकते हैं। बाकी जो डिज़ाइन है वो काफ़ी बढ़िया है, बाकी सब कुछ बढ़िया है। आपका डेटा में अगर यूज़ करना चाहते हैं इसको कर सकते हैं, लेकिन गेमिंग यहाँ पर नहीं चल पाएगी, इतनी खास नहीं चल पाएगी। तो नेक्स्ट स्मार्टफोन है सैमसंग की तरफ से सैमसंग गैलेक्सी एम जीरो वन। लगभग दोस्तों स्मार्टफोन का प्राइस दस हज़ार रुपये है। तो दोस्तों दस हज़ार रुपये में दोस्तों सैमसंग क्या क्या दे रहा है, तीन जी बी का रैम दे रहा है, बत्तीस जी बी का इंटरनल स्टोरेज है, जिसे आप एक्सपेंड करके पाँच सौ बारह जी बी तक बढ़ा सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। फाइव पॉइंट सेवन इंच का एच डी डिस्प्ले दिया गया है, तो इतना कोई खास नहीं है। दस हज़ार रुपये में आपको फुल एच डी डिस्प्ले देना चाहिए। दो कैमरे आपको बैक साइड पर मिल रहे हैं, तेरह प्लस दो मेगा पिक्सल का और एक पाँच मेगा पिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा मिल रहा है। चार हज़ार एम एच का बैटरी है, स्नैपड्रैगन फोर थर्टी सिक्स का प्रोसेसर मिल रहा है। तो यहाँ पर दस हज़ार रुपये की रेंज में बहुत ही कम ही आपको स्पेस में देखने को मिलती है, इतनी खास देखने को नहीं मिलती है। अगर आप सैमसंग यूज़र है, दस हज़ार रुपये का बजट है, नॉर्मल आप अगर लेना चाहते हो तो ले सकते हो। बाकी कैमरा और बैटरी चाहिए और आपको गेमिंग चाहिए तो बिल्कुल स्मार्टफोन को स्किप करके आगे बढ़ सकते हैं।
नंबर फोर पर रखते हैं रियलमी की तरफ से आने वाला रियलमी का नार्जो ट्वेंटी है। तो दोस्तों ये स्मार्टफोन लगभग आपको साढ़े आठ हज़ार रुपये मिलता है। तो दोस्तों आप इसे फ्लिपकार्ट से हज़ार पंद्रह सौ में कम में खरीद सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको साढ़े आठ हज़ार रुपये मिल जाता है, तीन जी बी का रैम, बत्तीस जी बी का इंटरनल स्टोरेज, और यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले दिया गया है। और आपको बैक साइड पर यहाँ पर तीन कैमरे दिए गए हैं। कैमरे के लिए आपको अच्छी देखने को मिलती है, बारह प्लस दो प्लस दो मेगा पिक्सल कैमरे हैं। तो यहाँ पर आपको कैमरे के लिए अच्छी देखने को मिलती है। आठ मेगा पिक्सल का फ्रंट कैमरा है, पाँच हज़ार एम एच का बैटरी मिल जाता है आपको। यहाँ पर आपको लॉन्ग लास्टिंग बैटरी मिल रही है। स्नैपड्रैगन का सिक्स सिक्सटी फाइव का प्रोसेसर रहेगा। डे टू टास्क में स्मार्टफोन को यूज़ करते हैं, नॉर्मल तरीके से आप गेमिंग भी कर पाएंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो अगर आपका बजट कम है, दस हज़ार से भी नीचे है, तो आप स्मार्टफोन को देख सकते हैं, काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन है। अगला स्मार्टफोन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट स्मार्टफोन है रेडमी की तरफ से आने वाला रेडमी का नाइन आई। तो दोस्तों स्मार्टफोन की जो कीमत है नौ हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपये है। तो आप इसे फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं, यहाँ पर भी आपको डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा हज़ार पंद्रह सौ रुपये का। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का एच डिस्प्ले दिया गया है। और दोस्तों स्मार्टफोन की जो खासियत है वो चार जी बी का रैम आपको मिलता है, दस हज़ार की प्राइस में आपको चार जी बी का रैम है, एक सौ अट्ठाईस जी बी का इंटरनल स्टोरेज है। तो यहाँ आपको इंटरनल स्टोरेज है वो ज़्यादा दिया गया है और रैम भी ज़्यादा दी गई है, जिसे आप मेमोरी कार्ड लगाकर पाँच सौ बारह जी बी तक बढ़ा सकते हैं, यानी आपको जो स्टोरेज जो है एक्सपेंडेबल भी आपको ज़्यादा दिया गया है। और यहाँ पर दोस्तों आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी दिया गया है जो कि टेन वोट के चार्जिंग को सपोर्ट करता है। यहाँ पर आपको नॉर्मल चार्जिंग मिलता है, फास्ट चार्जिंग देखने को नहीं मिलता। अगर आपको फास्ट चार्जिंग चाहिए तो आप इसको स्मार्टफोन को स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको तेरह मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है, सॉरी तेरह मेगापिक्सल का आपको एक ही कैमरा मिलता है बैक साइड पर, यानी आपको यहाँ पर एक ही कैमरा देखने को मिलेगा, सिंगल कैमरा। और पाँच मेगापिक्सल का आपको यहाँ पर फ्रंट कैमरा मिलता है। पर आपको मीडियाटेक Helio G25 का प्रोसेसर मिलता है। तो गेमिंग यहाँ पर इतने अच्छे से लेवल पर तो नहीं हो पाएगी क्योंकि प्रोसेसर जो थोड़ा वीक है। तो दोस्तों स्मार्टफोन को आप डे टू टास्क में यूज़ करना चाहते हो तो उसे कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर गेमिंग जो है नहीं हो पाएगी। तो अगर आपकी गेमिंग रिक्वायरमेंट है, कैमरा रिक्वायरमेंट है, तो इस फोन को स्किप कर सकते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट स्मार्टफोन है नंबर टू पर रखते हैं रियलमी की तरफ से आने वाला रियलमी का नार्जो ट्वेंटी। तो दोस्तों स्मार्टफोन की लगभग जो प्राइस है दस हज़ार पाँच सौ में आपको मिलता है। तो यहाँ पर आपको क्या क्या देखने को मिल जाता है, चार जी बी की रैम है, सिक्सटी फोर जी बी का इंटरनल स्टोरेज है। और दोस्तों इसे आप फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं, यहाँ पर भी आपको डिस्काउंट मिल जाता है। और यहाँ पर दोस्तों आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का एक एच डी प्लस डिस्प्ले दिया गया है। तो कलर कॉन्ट्रास्ट जो रिप्रोडक्शन वो काफ़ी आपको अच्छे देखने मिलेंगे, डिज़ाइन जो है वो काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। बैक साइड पर यहाँ पर आपको ट्रिपल रियर कैमरा मिल जाता है, फोर्टी एट प्लस दो प्लस दो मेगा पिक्सल का तीन कैमरे दिए गए। कैमरे के लिए आपको अच्छे देखने को मिलती है, थोड़ी वीडियो रिकॉर्डिंग में थोड़ी सी दिक्कत आ सकती है, इस जरूर को ध्यान दीजिएगा। आठ मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा है, फ्रंट कैमरा भी आपको थोड़ा सा यहाँ पर अच्छा देखने को नहीं मिलता है मेरे हिसाब से, मैंने टेस्ट किया इस फोन को। अठारह वोल्ट का फास्ट चार्जिंग है, छः हज़ार एम एच का बैटरी है। तो इस फोन में ध्यान दीजिएगा, आपको बैटरी बड़ी मिल रही है, अठारह वोल्ट का फास्ट चार्जिंग मिल रहा है, मीडियाटेक Helio G85 का प्रोसेसर मिल रहा है। तो दोस्तों इस फोन की जो खासियत है, आपको यहाँ पर प्रोसेसर है वो दमदार मिल रहा है, अगर आप गेमिंग करना चाहते हैं तो ले सकते हैं। बैटरी आपको बड़ी दी गई है, फास्ट चार्जिंग भी दिया गया है, ट्रिपल रियर कैमरा भी है, और यहाँ पर आपको रैम भी ज़्यादा दी गई है, एच डी डिस्प्ले है। तो ये बात का ध्यान रखिएगा। अगर आपको ये स्मार्टफोन पसंद नहीं आता तो आप नेक्स्ट स्मार्टफोन की ओर बढ़ सकते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट स्मार्टफोन है नंबर वन Redmi 9 Prime। तो दोस्तों ये स्मार्टफोन है वो काफ़ी बढ़िया है, दस हज़ार रुपये में आपको मिलता है, यानी नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में कीमत है इसकी। अमेजोन से आप इसे खरीद सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चार जी बी की रैम है, सिक्सटी फोर जी बी का इंटरनल स्टोरेज है, पाँच सौ बारह जी बी तक इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं।
डिज़ाइन जो इस फ़ोन का काफ़ी अच्छा लगता है, डिस्प्ले भी आपको काफ़ी अच्छा दिया गया है, सिक्स पॉइंट फाइव इंच का फुल एच डिस्प्ले। दोस्तों मैंने आपको जो भी फ़ोन बताए वहाँ पर आपको फुल एच डिस्प्ले देखने को नहीं मिलती है। यहाँ पर आपको डिस्प्ले आपको काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। अगर आप मूवीज़ देखते हैं, नेटफ्लिक्स देखते हैं तो आपको जो एक्सपीरियंस है, व्यू एक्सपीरियंस है, वो काफ़ी अच्छा होगा। यहाँ पर आपको मीडियाटेक हेलियो जी एटी का प्रोसेसर है। यहाँ पर जो रियलमी नार्जो ट्वेंटी मैंने आपको बताया था जी एटी फाइव का है, दोनों लगभग थोड़ा सा फ़र्क है, इक्कीस बाईस का फ़र्क है, ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं है। मीडियाटेक हेलियो जी एटी प्रोसेसर जो है वो भी काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, आप गेमिंग कर पाएंगे यहाँ पर अच्छे से कर पाएंगे, यहाँ पर फ़ोन लेग नहीं होगा। पाँच हज़ार बीस एम एच का बैटरी अठारह वाट के फास्ट चार्जिंग के साथ आता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको बैटरी कम मिल रही है, इसका मतलब ये नहीं कि आपको ये फ़ोन थोड़ा सा मतलब वो लगता है, लेकिन यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का full H display, MediaTek Helio G eighty five का पावरफुल प्रोसेसर है, पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है, अठारह वाट का फास्ट चार्जिंग है और यहाँ पर आपको रैम रोम भी आपको अच्छी देखने को मिल जाती है। तो आप इसे लेना आते हो तो ले सकते हैं Redmi 9 Prime, क्योंकि ये नंबर वन पे रखा है इसलिए मैंने, क्योंकि इसमें आपको सारी रिक्वायरमेंट दे रखी है। आपको बैक साइड पर चार कैमरे भी दिए गए हैं, फ़ोन का डिज़ाइन काफ़ी यूनिक लगता है। तो मेरे हिसाब से अगर आप लेना आते हैं दस हज़ार में सबसे बेस्ट स्मार्टफोन तो Redmi 9 Prime देख सकते हैं। और बाकी आप रियलमी नार्जो ट्वेंटी भी ले सकते हैं, नंबर दो पर रखा है क्योंकि यहाँ पर आपको छः हज़ार एम एच का बैटरी है, मीडियाटेक हेलियो जी एटी फाइव का प्रोसेसर है, ट्रिपल रियर कैमरा है, तो इसे भी ले सकते हैं आप। दो स्मार्टफोन में से कोई से भी एक चूज़ कर सकते हैं अगर आप गेमिंग के लिए, कैमरा के लिए चाहते हैं तो। तो दोस्तों कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसी लगी, कमेंट में जाना चाहते हैं बताइए। आपको वीडियो अच्छी लगने पर लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल सेलेक्ट जरूर कर लीजिएगा। जब तक कि जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।